नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं नाक में बादाम का तेल डालने के फायदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो बादाम को स्वास्ते लाबों का खजाना माना जाता है आपने बादाम के कई फाइदों के बारे में सुना होगा बादाम आपके मस्तिक्स को तेज करते हैं परती रक्सा को बढ़ाते हैं सरीर को अन्य लाबों की बीच में कोलेश्ट्रोल को कम करते हैं कुछ लोग बादाम को रात बर भीगो कर रखते हैं और इसे सुबह सबसे पहले खाते हैं जबकि कुछ इसे नास्तिक रोप में खाते हैं वहीं अन्ये लोग इसके कई और ए गिनत लाबों के लिए बादाम के तेल का उप्योग करना पसंद करते हैं बादाम की तरही इसके त संदरे से जुड़े लाब भी हैं जो लोग हर رोजाना दो भूंद बादाम का तेल अपनी नाक में डालते हैं उन्हें मौसमी InfecPoint से रहत मिलती है जिन लोगों की Immunity कम जोर होती है उन्हें बादाम के तेल को नाक में스크 सालने से काफी फायदा होता है वहीं सवसंत तंत्र से जुड़े कई छोटी मोटी परेसानियों का भी घरेलू इलाज बन सकता है दोस्तों बादाम के तेल के फायदे अनगिनत हैं इसमें विभिन विटामिन और खनी जैसे विटामिन A, विटामिन D और विटामिन E कई तत्तु सामिल होते हैं इस तेल के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि हर उम्र का वैक्ती इसका उप्योग कर सकता है बात चाहे नवजाद सिसु की मालिस करने के लिए बादाम के तेल का उप्योग करना हो या किसी बूढे वैक्ती को सांस लेने में परेशानी हो ये हर किसी के लिए फाइदेमंद है इस तरह ये एक तरह नन्ने सिसु की हड़ियों और मासपेस्याओं को मजबूत करने में मदद करता है तो दूसरी तरफ ये सवसन परनाली से जुड़े विकारों से भी हमें दूर दोस्तों अगर आप दूद या पानी में बादाम के तेल की कुछ बूंदे मिलाते हैं और अपने बच्चे को देते हैं तो यह उनकी परती रक्सा को बढ़ाने में मदद करता है वहीं जिन लोगों को सुबह उठते ही ऐलर्जी के कारण छीक आने लगती है उनके लिए भी यह एक कारगर इलाज बन सकता है दरसल बादाम के तेल में मुझूद ओमेंगा सिक्स फेटी एसिड दिमाग के लिए फायदे मद होता है इसलिए भी गर्बवती महिलाओ के लिए बादाम का तेल इस्तमाल करने के लिए कहा जाता है इसमें उपस्तित आइरन केल्सियम और अन्य चीजे मा और बच्चे दोनों के लिए अच्छे हैं दोस्तों आइए जानते हैं नाक में बादाम का तेल डालना कैसे लाबकारी हैं दोस्तों अगर आप रोजाना अपनी नाक में दो बूंद बादाम का तेल डालते हैं तो यह ना केवल आपके लंबे समय तक जमात में मदद करेगा बल्कि आपको कई तरे की बीमारियों से भी बचाए रखेगा वहीं इसके कुछ और फाइदे भी हैं जैसे की बादाम का तेल नाक में डालने से ये आपकी सिर दर्द की समस्य से रहत दिलवा सकती हैं दोस्तों बालों का घिरना और बालों का सफेध होना भी ये रोक सकता है साइनस की समस्य में मदद करता है आपके दातों की जड़ो को मजबूत रखने में ये काफी परभावी है नाक में तेल डालना आपकी आखों की रोसनी के लिए अच्छा है साथ ही आपको गलोई इसकीन देता है और आपकी याद दास्त को तेट करता है दोस सुरू कर दें रोजाना बादाम के तेल की दो बूंदे डालने से आप स्वास्ते से जुड़ी कई परेसानियों से निजात पासकेंगे वहीं सबसे बड़ी बात ये है कि ये आदत आपको मोसमी इनफेक्शनों से दूर रखेगी जिसकी वज़े से आपको बार बार सर्दी जुखाम जैसे परेसानियों का सामना करना पड़ता है दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें